Assalamualaikum प्यारे दोस्तों, अगर हमें BASKETBALL सीखना है तो MICHAEL JORDAN को स्टडी करना पड़ेगा। INVESTMENT सीखनी है तो वो सारी बुक्स पढ़नी चाहिए जो वॉरेन बफेट ने पढ़ी थी। इनोवेशन और नए डेयरिंग आइडियाज़ को एग्जीक्यूट कैसे करना है, अगर ये सीखना है तो हमें एलोन मस्क को स्टडी करना पड़ेगा। लेकिन अगर हमें स्ट्रॉन्ग माइंड चाहिए, सुपर फोकस्ड काल्म माइंड चाहिए, तो हमें यह सीखना पड़ेगा कि मॉन्क्स कैसे सोचते हैं। इसके लिए हमें मॉन्क बनने की ज़रूरत नहीं है, बस हमें यह सीखना है कि वह सोचते कैसे हैं। और आज की इस वीडियो में मैं super stable focused mind achieve करने के लिए मॉन्क्स के सोचने का पैटर्न आपको बताऊंगा और यह सब सीखेंगे जे शेट्टी की book think like a monk से। So let's start. तो super calm and focus mind achieve करने के लिए सबसे पहला स्टेप आता है नंबर वन, let go, यानी चीज़ों से ज़्यादा प्यार ना रखो। डिटैचमेंट का मतलब ये नहीं है कि तुम किसी भी चीज़ को खुद से पास मत रखो, कुछ मत खरीदो, बल्कि इसका मतलब यह है कि आप अपने मन मर्जी की चीज़ों को ले लो, लेकिन साथ अटैचमेंट ना रखो। यानी कल को अगर आपके पास वह चीज़ नहीं भी होती तो उसका आपके मेंटल स्टेज पर डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए। इन शॉर्ट, हमें चीज़ों को ओन करना है, ना कि ऐसी कंडीशन बनानी है ताकि वह चीज़ हमें ओन करे। तो अब सवाल यह आता है कि हमें डी अटैचमेंट वाले स्टेज में कैसे पहुँचे। इसके लिए ऑथर थ्री स्टेप्स प्रोसेस बताते हैं, जिसमें सबसे पहला स्टेप आता है नंबर वन, स्पोर्ट्स। आजकल हम लोगों को पता ही नहीं है कि हम रियल लाइफ में है कौन, हम चाहते क्या हैं। हमारी आइडेंटिटी ऐसी है कि जैसे हम एक शीशे के सामने खड़े हैं और उस शीशे में धूल लगी है, जिसके लिए हमें सेल्फ ऑडिट करना पड़ेगा, यानी यह जानना पड़ेगा कि हम अपना टाइम कहाँ यूज़ करते हैं, कौन सा मीडिया कंज्यूम कर रहे हैं, क्या वह बुक है, कोई नॉलेजेबल कंटेंट है या फिर कोई यूजलेस गार्बेज है। और फाइनली हमें ये देखना पड़ेगा कि हम मनी कहाँ स्पेंड करते हैं, नेटफ्लिक्स के सब्सक्रिप्शन में या कोई यूज़फुल मेंबरशिप में। नेक्स्ट स्टेप कहता है नंबर टू, स्टॉप। ऑथर कहते हैं कि हमारी लाइफ में सेवन तरह के नेगेटिव लोग हैं जिन्हें हमें अवॉइड ही करना चाहिए, जिनमें सबसे पहला आता है नंबर वन, कंप्लेनर्स, जो कहते हैं यार आज का दिन मेरी ज़िंदगी का सबसे बुरा दिन है। दूसरे टाइप ऑफ लोग हैं नंबर टू, कैंसलर्स, जिन्हें हम यह बोलें कि यार तू आज बहुत अच्छा दिख रहा है, तो वह बोलेगा क्यों, कल अच्छा नहीं दिख रहा था। थर्ड टाइप के लोग आते हैं कैजुअलिटीज़, यानी जिन्हें लगता है कि पूरी दुनिया उनके खिलाफ है, उन्हें अनसक्सेसफुल बनाने के लिए कोई साजिश रची जा रही है। नंबर फोर, क्रिटिक्स, जो हमें कहते हैं मुझे तुम्हारा ओपिनियन नहीं चाहिए, समझे।
नेक्स्ट आते हैं कमांडर्स। यह वह लोग हैं जो चाहते हैं बस पूरा दिन आप इनके साथ ही टाइम वेस्ट करते रहो। नेक्स्ट कैटेगरी है कॉम्पिटिटर्स, जो कहते हैं मेरी सक्सेस तेरी सक्सेस से बड़ी है। सेवन्थ कैटेगरी के लोग हैं कंट्रोलर्स। वह कैटेगरी के लोग हैं जो चाहते हैं कि बाकी सब लोग उन्हीं की मर्ज़ी से चले। ऑथर कहते हैं कि हमें इन सात लोगों को अवॉइड ही करना चाहिए, लेकिन साथ में हमें 75-25 रूल को फॉलो करना चाहिए, जो कि कहता है कम से कम हमें अपना 70 परसेंट टाइम पॉजिटिव लोगों के साथ गुजारना है और मैक्सिमम 20 परसेंट से ज़्यादा टाइम नेगेटिव लोगों के साथ स्पेंड नहीं करना है। या फिर हम इसे इस तरीके से भी कह सकते हैं कि हमारी ज़िंदगी में एक नेगेटिव पर्सन है तो उसे कंप्लीसेट करने के लिए कम से कम थ्री पॉजिटिव इंसान होना ही चाहिए। नेक्स्ट स्टेप आता है नंबर थ्री, स्वैप। इसमें ऑथर कहते हैं कि अब हमें नेगेटिव एनवायरनमेंट को स्वैप करना है पॉजिटिव एनवायरनमेंट से, जिसके लिए हम टू एस फार्मूला को फॉलो करना है। इस टू एस में सबसे पहला एस है कंट्रोल your site, यानी सुबह उठते ही हमें अपना फ़ोन नहीं देखना चाहिए, बल्कि कोई पॉजिटिव कोटेशन या कोई आर्ट वर्क या कोई नेचर का सीन या फिर अपनी फैमिली की पिक्चर देखनी चाहिए। सेकेंड आता है कंट्रोल your sense, यानी अपने आसपास ऐसी खुशबू का एनवायरनमेंट रखें जो हमें पॉजिटिव चीज़ों की याद दिलाते रहे, जैसे lavender and eucalyptus. Step two आता है नंबर टू, ग्रो। ऑथर कहते हैं कि हमें लाइफ में ग्रो करना है तो हमें अपने धर्म को फॉलो करना पड़ेगा, जिसमें धर्म का मतलब रिलीजन नहीं बल्कि वरना प्लस सेवा है। वरना का मतलब है हमारा पैशन या कोई एक्सपर्टीज, और सेवा का मतलब है दुनिया की सर्विस। यानी हम सब ग्रो तब होंगे जब हम अपने एक्सपर्टीज से लोगों की हेल्प करेंगे। और ऑथर की यह डेफिनेशन जापानीज के कंसेप्ट इचिगाई के जैसी ही है। और जब हम अपना यह धर्म अपनाते हैं तब हम हर दिन एक्चुअल में हैप्पीनेस के स्टेज में पहुंच सकते हैं। ग्रो होने के लिए ऑथर हमें बेस्ट डेली रूटीन्स भी बताते हैं, जो कि है वन, एक दिन पहले ही शाम को डिसाइड कर लो कि नेक्स्ट डे हमें अचीव क्या करना है। सेकंड, हमें चार चीज़ों के लिए टाइम निकालना ही चाहिए, जिसमें टी से पहले आता है थैंकफुल, यानी हर रोज़ तुम्हारी लाइफ में क्या पॉजिटिव हो रहा है उसके लिए टाइम निकालो। आई यानी इनसाइट के लिए टाइम निकालो, जिसमें हम बुक्स या ऑडियो बुक्स को सुन सकते हैं। एम यानी मेडिटेशन के लिए टाइम निकालो, चाहे वह दिन में सिर्फ दस मिनट ही क्यों ना हो। एंड ई यानी एक्सरसाइज के लिए टाइम निकालो, फिर चाहे वो पंद्रह मिनट की एक्सरसाइज क्यों ना हो।
तो बेसिकली यहाँ पे जो मेडिटेशन का मतलब है, तो जो हमारे मुस्लिम भाई बहन हैं वो लोग पर्टिकुलर नमाज का टाइम निकालिए, आपके लिए वो इनफ है। सो फाइनली माइंड को बेस्ट स्टेज में पहुँचाने के लिए नेक्स्ट स्टेप आता है नंबर थ्री, गिव। ऑथर अपनी एक स्टोरी बताते हैं कि जब वह मॉन्क बनने गए थे, वहाँ पर उनके टीचर ने उन्हें और उनके बाकी बैचमेट से कहा कि तुम सब इस पेपर में अपनी लाइफ का एक ऐसा इंसिडेंट लिखो जो तुम्हें लगता है कि जो तुम डिज़र्व नहीं करते थे। इस पर पहले तो सब कंफ्यूज हो गए, लेकिन फिर सब अपनी लाइफ का इंसिडेंट लिखने लग गए। जे शेट्टी ने अपनी लाइफ का वह एक्सपीरियंस लिखा जहां पर उनको उनके फ्रेंड ने धोखा दिया था। उनके बैचमेट ने एक स्टोरी लिखी जिसमें वह अपनी बहन की प्रीमैच्योर डेथ के बारे में मेंशन किया था। पंद्रह मिनट के बाद जब सब अपने नोट्स दिखाए तो हर इंसान ने अपनी लाइफ का कोई ना कोई नेगेटिव इंसिडेंट लिखा था, जिस पर सीनियर मॉन्क ने सबसे कहा कि यह जो सारे पॉइंट्स ने तुम्हें लिखे हैं वह वैलिड हैं, ट्रू हैं, लेकिन यह सब नेगेटिव है। तुम सबको ऐसा क्यों लगता है कि जो भी तुम्हारी लाइफ में पॉजिटिव चीज़ें हुई है वह तुम डिज़र्व करते हो? तुम सब अपनी फैमिली मेम्बर्स के बारे में तो लिख सकते थे जिन्होंने तुम्हारी लाइफ को इम्प्रूव करने के लिए इतना टाइम इन्वेस्ट किया है जितना कि तुमने खुद नहीं किया। इसीलिए एक लेसन जो उस दिन उस सबने सीनियर मॉन्क से सीखा था वह ग्रैटिट्यूड, यानी जो भी पॉजिटिव चीज़ें हमारी लाइफ में होती है, स्पेशली छोटी छोटी चीज़ें, उनके लिए भी हमें थैंकफुल होना चाहिए। और यह बहुत से रिसर्च भी प्रूव कर चुकी है कि ग्रैटिट्यूड हो यानी हर बार छोटी छोटी चीज़ों के लिए थैंकफुल होना डायरेक्टली रिलेटेड है हमारी हैप्पीनेस से। और इसके बाद ऑथर बोलते हैं कि मैं हर चीज़ के लिए थैंकफुल होने लगा था जब वह नौ साल के थे, पहली बार इंडिया आए और रेड लाइट में जब उनकी टैक्सी रुकी तो उन्होंने सिग्नल में एक छोटी लड़की देखी जिसकी टांग नहीं थी और वह झुकी हुई एक कूड़े के डिब्बे से कुछ निकाल रही थी। जब वो सीधी खड़ी हुई तो ऑथर ने रियलाइज़ किया कि उसके तो हाथ भी नहीं थे। उसके बाद जब ऑथर फाइव स्टार होटल में पहुंचे जहां पर उन्हें रुकना था, तो वहां पर एक बच्चा अपने पेरेंट्स पर गुस्सा हो रहा था कि उसे मेनू में दी गई कोई भी चीज़ पसंद नहीं आ रही है। यह इंसिडेंट उन्हें बाद में याद आया जब उन्होंने मॉन्क की ट्रेनिंग ली। वह लंदन में अपने कम्युनिटी के साथ कितने पार्टीज़ बनाते थे, लेकिन दुनिया में ऐसे भी लोग हैं जो हर रोज़ इन चीज़ों के लिए काम कर रहे हैं। क्यों नहीं सिर्फ दो वक्त का खाना मिल जाए।
सीनियर मॉन्क के दिए हुए लेसन्स के बाद ऑथर छोटी छोटी चीज़ों के लिए भी थैंकफुल होने लगे। मॉन्क्स की तरह भी जो बड़े इस्लामिक स्कॉलर्स हैं, जो उलमाए दीन हैं, वो भी कहते हैं कि हमें अल्लाह का शुक्र अदा करते रहना चाहिए। जो भी चीज़ें अल्लाह ने हमें दी है उसका ग्रेटिट्यूड शो करना है, हमें शुक्र अदा करना है और दिन का कुछ समय हमें वो चीज़ों के बारे में सोचना चाहिए जो अल्लाह ने हमें दी है। और अगर हम औरों की अचीवमेंट में भी खुश हो जाते हैं तो हमारी हैप्पीनेस 50 टू 60 टाइम बढ़ जाती है। और इतना ही नहीं, इससे हमारे रिलेशनशिप बाकी लोगों के साथ स्ट्रॉन्ग भी हो जाते हैं। इन शॉर्ट, अगर हमें एक मॉन्क की तरह सोचना है तो तुम हमें एक मॉन्क की तरह सर्व भी करना पड़ेगा, जिसका मतलब है बिना मतलब के लोगों को सर्व करना। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमें एक मॉन्क की तरह फोकस और काल माइंड को अचीव करने के लिए थ्री स्टेप देखे हैं। फर्स्ट है let go, second है ग्रो एंड थर्ड है गिव। Let go में हमने थ्री स्टेप देखे थे, स्पोर्ट, स्टॉप, स्वैप। स्पोर्ट का मतलब यह था कि सेल्फ ऑडिट करो कि हम अपना टाइम कहाँ स्पेंड कर रहे हैं, कौन सा मीडिया कंज्यूम कर रहे हैं और मनी कहाँ स्पेंड कर रहे हैं। एक बार जब हम सेल्फ एनालिसिस कर लेते हैं तो हमें नेक्स्ट स्टॉप करना है, उन सभी चीज़ों को स्टॉप करना है जो लाइफ में हमें नेगेटिविटी देती है, जिनमें सेवन तरह के लोग हैं, जो है complainers, cancelled, casualties, critic, commandos, competitors and controllers. और 75-25 रूल कॉन्शियसली फॉलो करना है, यानी कोशिश करनी है कि हम मिनिमम 70% टाइम पॉजिटिव लोगों के साथ स्पेंड करें और 20% से ज़्यादा टाइम स्पेंड हम नेगेटिव पर्सन के साथ ना करें। स्टेप टू था ग्रो। ये सिंपल स्टेप में हमने देखा था कि हम ग्रो तभी कर सकते हैं जब हम धर्म को फॉलो करेंगे, और धर्म का मतलब रिलीजियस नहीं, इसका मतलब है वरना प्लस सेवा, यानी अपने एक्सपर्टाइज को या स्किल को दूसरों की मदद के लिए यूज़ करना। इसमें हमने यह भी देखा था कि हम चार चीज़ों के लिए भी टाइम स्पेंड करना चाहिए, जिसमें टी का मतलब था थैंकफुल होने के लिए या वो चीज़ें जो हमें मिली है, आई यानी इंसाइट के लिए जैसे बुक्स या ऑडियो बुक्स सुनने के लिए, एम यानी मेडिटेशन के लिए टाइम निकाले, ई यानी एक्सरसाइज के लिए टाइम निकाले, एंड फाइनली जो थर्ड स्टेप है वो है गिव, यानी अनकंडीशनल लोगों के लिए सर्विस दो। यह मत सोचो कि अगर हमने किसी से कुछ लिया है तो उसे भी हमारे लिए कुछ करना ही चाहिए। Do not worry, nature reciprocate करती है, यानी जो आप अच्छा करोगे वह वापस हमारी लाइफ में आएगा ही आएगा। इसमें हमने देखा था कि अगर हम औरों की खुशी में खुशी होते हैं।
तो हमें बहुत से चांसेस मिलेंगे खुश होने के, वरना सिर्फ हम अपनी खुशियों में खुश होते रहेंगे तो हमें एक या दो चांसेस ही मिलेंगे पूरे साल में। एनीवेज दोस्तों, अगर आपको लगता है कि आपके किसी फ्रेंड या फैमिली मेम्बर के काम आ सकती है ये वीडियो, तो उनको आप ज़रूर शेयर कर दीजिए। अगर आप ऐसी नॉलेजेबल वीडियो मिस नहीं करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा, ताकि इसी तरह की वीडियोस आपको मिलती रहे। आपने मुझे इतना समय दिया, उसके लिए thank you very much.